नमस्कार, मैं dr amaresh biradar, मैं एक प्लास्टिक और cosmetic surgeon हूँ। कल gulbarga karntaka में प्रैक्टिस करता हूँ। सो, आज हम बात करेंगे gynecomastia की जो हम टेक्निक करते हैं उसका वीडियो के साथ डिटेल में बात करेंगे। सो, जो हम जो टेक्निक करते हैं उसको हम बोलते हैं डायनामिक फैट फ्लैप टेक्निक, जो स्कारलेस है, जो पेनलेस है और रैपिड रिकवरी है। तो ये इसमें टेक्निक में क्या करते हैं, हम पेशेंट को ऑपरेशन थिएटर में लेने से पहले उसको एक मार्किंग होता है स्टैंडिंग पोजीशन में, तो इस तरह एक मिडलाइन मार्किंग होता है और ऐसे हम पूरे ग्लैंड को मार्किंग करते हैं, upper border of the gland को मार्किंग करते हैं। मार्किंग करने के बाद हम उनको ओटी के अंदर लिटा देते हैं और जनरल एनेस्थीसिया दिया जाता है। जनरल एनेस्थीसिया देने के बाद हम मार्किंग्स को और ज़्यादा इम्प्रूव कर देते हैं। स्टॉप मार। हम ट्यूमेसेंट बोल के इन्फिल्ट्रेट करते हैं। ट्यूमेसेंट इन्फिल्ट्रेट होने के बाद हम एक लाइपोसक्शन बोल के करते हैं, जहाँ पे ये हम ट्यूमेसेंट इन्फिल्ट्रेट कर रहे हैं, एक छोटा सा चीरा लगा है, उसी के थ्रू हम ट्यूमेसेंट इन्फिल्ट्रेट कर रहे हैं। आप देख सकते हैं ये एनलार्ज हो रहा है, ये ट्यूमेसेंट इन्फिल्ट्रेट जहाँ पे उसके अंदर नॉर्मल रिंगर लैक्टेट रहेगा, एड्रेनालिन रहेगा और कुछ लोगों में हम हाइलेज बोल के डालते हैं। ये लाइपोसक्शन करने का ये है। और उसके बाद हम लाइपोसक्शन कर रहे हैं, ये आप जगह देख सकते हैं, लाइपोसक्शन कर रहे हैं cannula पास करके जितना भी एक्स्ट्रा फैट रहेगा वो हम एक लाइपोसक्शन cannula के थ्रू हम निकाल रहे हैं। लाइपोसक्शन करने के लिए बहुत सारे टेक्निक्स है, ये एक ट्रेनिंग पीरियड है जो हम सीखते हैं, उसके बाद लाइपोसक्शन को हम अच्छे से कर सकते हैं। तो एक बार लाइपोसक्शन एडिक्वेटली हो गया तो हम एक चीरा डालते हैं, कट करते हैं three o'clock to nine o'clock position पे, निपल के एज पे कट रहेगा। और कट करने के बाद ये पीछे की जगह ग्लैंड को, नीचे की जगह, आगे की जगह, हर जगह ग्लैंड को हम डिसेक्ट करते हैं। ये ऊपर की जगह हम अटैचमेंट रखते हैं, उसको ही हम फ्लैप टेक्निक बोलते हैं, जहाँ से उनका खून का संचार आता है। और ये जो डिसेक्शन करने के बाद हम एक एक्स्ट्रा ग्लैंड को बाहर लेके आए हैं, ये हमारा लोअर बॉर्डर ऑफ ब्रेस्ट है। तो निकालने के बाद ये lower border of the breast है, आप अच्छे से देख सकते हैं। ये हम एक्स्ट्रा जितना भी ग्लैंड है वो हमें उसको कट कर देते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं हम उसको कट कर रहे हैं। ये जो जितना भी एक्स्ट्रा ग्लैंड है ये नॉर्मल थिकनेस, यहाँ पे जो अपर एब्डोमेन है या क्लाविकल के बोन के नीचे जितना हमें ग्लैंड रखना चाहिए उतना हम ग्लैंड रख देते हैं। बाकी जितना भी एक्स्ट्रा ग्लैंड है वो हम उसको निकाल दे हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं जितना भी एक्स्ट्रा ग्लैंड है वो हम निकाल रहे हैं। तो ये होने के बाद ये हम उसको अंदर की जगह स्टिच कर देते हैं। अंदर की जगह, आजू बाजू की जगह जहाँ पे भी हमने कट किया है वो स्टिच कर देते हैं। स्टिच करने के बाद ये जो incision रहेगा उसको भी हम स्टिच कर देते हैं। बाल से भी पतला वाला टाका रहेगा, पिघलने वाला टाका रहेगा, वो अपने आप पिघल जाएगा। आप यहाँ पे भी देख भी सकते हैं कि एब्सोल्युटली मार्क कुछ भी नहीं रहेगा। उसके बाद ये 48 आवर्स के बाद हम ऑफिस को बुलाते हैं। बुलाने के बाद उनको एक बार ड्रेसिंग करते हैं। Most of the times patient वो खुद अपना रिजल्ट्स देख के बोलते हैं वाओ कितना अच्छा है हमारा, जितना उनका ड्रीम बॉडी था वो दिख रहा है, दिखना शुरू हो जाएगा। और ये आप देख सकते हैं सेम पेशेंट जिसको हमने ऑपरेट किया वो तीन महीने के बाद ये ऐसा रिज़ल्ट है। ये हमारा ऑपरेशन से पहले का इमेजेस है, ऑपरेशन के बाद का इमेजेस है। तो ये सब बाकी पेशेंट्स के रिजल्ट्स है। ये ग्रेड टू है, ये ग्रेड थ्री है, ऑलमोस्ट फीमेल की तरह ब्रेस्ट है। वो सर्जरी करने के बाद वो पूरा सब निकल गया है। ये कॉन्फिडेंटली ये घूम सकते हैं, फिर सकते हैं, सब काम कर सकते हैं। ये ग्रेड वन है जो पफी निपल बोलते हैं, ये ग्रेड टू है, ये रिज़ल्ट उसका, ये ग्रेड टू दूसरा पेशेंट है उसका रिज़ल्ट है, ये ग्रेड थ्री है उसका रिज़ल्ट है, ये ग्रेड थ्री है वो सर्जरी होने के बाद का रिज़ल्ट है। सो gynecomastia एक बहुत ही सेटिस्फैक्ट्री सर्जरी है। बहुत सारे लोगों का लाइफ बदल गया है। ये एक वेरी सेफ़ सर्जरी है, बहुत नेचुरल रिजल्ट्स आते हैं। डे केयर procedure है, एब्सोल्युटली पेनलेस और स्कारलेस टेक्निक है। आप को और ज़्यादा जानकारी जानने के लिए आप हमारे ऑफिस नंबर nine zero seven triple one seven triple four पे आप कॉल कर सकते हैं और आपको ज़्यादा जानकारी मिल जाएगा। धन्यवाद।